अखरोट दिखा नहीं कि हम लगातार एक के बाद एक, दो, तीन कंटिन्यू हम उसे फोड़ फोड़ के खाते रहते हैं। मज़ा दोनों में आता है, उसके स्वाद में भी और साथ में उसको फोड़ के खाने में भी, क्योंकि हर एक अखरोट को जो फोड़ते हैं तो बड़ा टास्क सा लगता है। फिर लास्ट में हम सोचते हैं कि इसका हमें फ़ायदा नहीं मिल रहा है और हमें इसका ड्रॉबैक्स देखने को मिल रहा है, क्योंकि सभी को पता है कि अखरोट की तासीर गर्म होती है। इस तरीके से अगर हम खा लेते हैं अखरोट एक के बाद एक और हमें इसका गर्म तासीर का ड्रॉबैक्स देखना पड़ जाता है, तो इसे किस तरीके से सही तरीके से खाएं, किस समय खाएं और हमें एक दिन में कितने अखरोट खाना चाहिए, क्योंकि हम एक अखरोट खाते हैं तो उसके बाद हमारा मन ही नहीं रुकता है और हम कंटिन्यू एक के बाद एक के बाद तीन चार अखरोट खा ही लेते हैं। और इसे भिगो के खा सकते हैं या नहीं खा सकते क्योंकि गर्म तासीर का होता है। खाली पेट अखरोट खाना अच्छा रहेगा और अखरोट खाने से क्या वजन बढ़ेगा। और लास्ट पॉइंट जो कि है कि हमारे स्किन के लिए कितना ज़्यादा अच्छा है अखरोट। तो ये सारे क्वेश्चंस और जो आप स्क्रीन पे देख रहे हैं ये सारे सवाल आपको इस वीडियो में जानने को मिलेगा। तो इस वीडियो को कीजिए लाइक, पहली बार देखा है चैनल को कर लीजिए सब्सक्राइब और साथ में कीजिए बेल आइकन को क्लिक। फर्स्ट पॉइंट पे आते हैं कि हमें अखरोट एक दिन में कितने खाना चाहिए। देखिए, अगर जिनकी तासीर गर्म है और उन्हें गर्म तासीर वाली चीज़ें नहीं सूट होती है तो इसे या तो आप पानी में भिगो के खाइए या फिर आप दूध में भिगो के खाइए। पानी में भिगो के अगर खाना है और आप भूल जाते हैं भिगोना, पता ऐसा हो जाता है कि ठंड के मौसम में बड़ी आलस आती है, तो इसे क्या करना होगा, अखरोट को लेना होगा और इसे फोड़ने के बाद, तोड़ने के बाद जो भी आप कहते हो, उसके बाद आपको इसे एक गुनगुना पानी लेना होगा एक कटोरी में और उसमें आपको अखरोट के अखरोट डाल देना है और इसे आपको एक घंटे के लिए भिगो के रखना है। उसके बाद इसे अच्छे से चबा चबा के खाना चाहिए। एक पॉइंट मैं आपको और बता देती हूँ कि अखरोट का जो शेल होता है, मतलब उसका बाहर का कवर या छिलका जो भी कहे, तो इसका अगर जो कवर होता है इससे बालों का कलर बन जाता है। अगर आप वीडियो देखना चाहते हैं तो प्लीज़ कमेंट्स में बताइए। अगर हम अखरोट को भिगोएंगे ना तो उसके बाद अखरोट में से भी कलर निकलता है, तो वही कलर हम, हम अपने बालों में लगा सकते हैं। एक पॉइंट टू बी नोटेड है। तो इसे पानी में भिगो के अच्छे से चबा चबा के खाना चाहिए और पानी को फेंक देना चाहिए क्योंकि पानी में सारी गर्म तासीर होती है। और सेकेंड तरीका ये होता है कि इसे हमें दूध में भिगो के खाना चाहिए। जिन्हें पानी में भिगा हुआ भी ईजिली डाइजेस्ट नहीं हो पाता है तो उन्हें दूध में भिगो के खाना चाहिए। दूध में भिगो के उन्हें खाना चाहिए जो रेगुलर एक्सरसाइज करते हैं, जिम जाते हैं या फिर योग करते हैं, तो उन्हें दूध में भिगो के खाना चाहिए क्योंकि इससे हमें कैल्शियम भी मिलेगा दूध का और साथ में हमें प्रोटीन भी मिलेगा walnuts का। तो इसे क्या करना होगा, या तो आप मिक्सर ग्राइंडर में ग्राइंड कर लीजिए दूध और अखरोट को दोनों को, या फिर अगर आपके पास टाइम है आराम से आप बैठ के खा सकते हो तो आप आराम से इसे चबा चबा के खाइए और लास्ट में जो दूध में भिगो के रखा है तो उसे भी पी लेना है। पर जितना हो सके हमें इसे चबा के खाना चाहिए बजाय कि ग्राइंडर का यूज़ करके इसे ग्राइंड करने से, क्योंकि अगर हम चबा चबा के खाते हैं तो उससे हमारी दांतों की एक्सरसाइज भी अच्छे से हो जाती है, तो वो भी हमें बेनिफिट मिल जाता है। रेगुलर लेना चाहते हैं, बारह महीने लेना चाहते हैं तो हमें पानी में भिगो के खाना चाहिए, तो इससे गर्म तासीर निकल जाती है। कभी भी डायरेक्ट अखरोट नहीं खाना चाहिए, जितना हो सके हमें पानी में भिगो के खाना चाहिए। सेकेंड पॉइंट्स में आते हैं कि इसका सही टाइम क्या होता है। सुबह खाली पेट खाना चाहिए या ब्रेकफास्ट के बाद खाना चाहिए या शाम को खाना चाहिए अखरोट या Walnut. तो इसे बेस्ट टाइम तो यही होता है कि हमें रात भर पानी में भिगो के रखना चाहिए walnuts को और सुबह सुबह कंज्यूम करना चाहिए खाली पेट, तो उसका हमें अच्छा बेनिफिट मिलता है। और यदि आप पानी में भिगोना, भिगो के नहीं खाना पसंद करते, आपको डायरेक्ट खाना अच्छा लगता है, अगर आप पानी में भिगो के खा रहे हैं तो सुबह खाली पेट खाना चाहिए। अगर आप सोक्ड नहीं खा रहे हैं अखरोट तो उसे हमें फिर ब्रेकफास्ट लेने के बाद खाना चाहिए। कुछ भी हल्का फुल्का ब्रेकफास्ट लेना चाहिए, नाश्ता, उपमा वगैरह इस तरीके के नाश्ता, उसके बाद हमें अखरोट खाना चाहिए। उसे हम सूखे अखरोट भी कह सकते हैं। तो आपको फिर इसमें एक लीटर पानी एक दिन में एक्स्ट्रा पीना पड़ेगा क्योंकि उसकी तासीर गर्म आती है। थर्ड पॉइंट पे आते हैं कि क्या अगर हम इसे वज़न बढ़ाने के लिए अगर हम खा रहे हैं तो इसे हमें कैसे खाना चाहिए, या फिर इससे वज़न बढ़ता भी है नहीं बढ़ता। इसका अगर अखरोट हम कंज्यूम करते हैं रेगुलर तो इससे हमें 95% चांसेस रहते हैं कि हमारा वज़न बढ़ता है। ये वज़न वेट लॉस के लिए नहीं, वेट गेन के लिए अखरोट होता है क्योंकि इसमें खूब सारा प्रोटीन होता है और ज़्यादा कंज्यूम करने से इसमें रिस्क भी रहती है ओबेसिटी की। अगर आप दिन में आठ से नौ अगर अगर आप अखरोट कंज्यूम कर लेते हैं तो रिस्क हो जा, हो सकती है ओबेसिटी की। तो हमेशा कोई सी भी चीज़ हो उसे हमें लिमिट में खाए तो उसका हमें बेनिफिट मिलता है, उसका हमें नुकसान नहीं देखने को मिलता है। अगर आप आउट ऑफ लिमिट कर देंगे, अगर आप इसे ज़्यादा क्वांटिटी में कंज्यूम करेंगे, एक दिन में सात आठ खाने लग जाएंगे ना अखरोट, तो फिर चांसेस बढ़ जाएंगे कि, कि ओबेसिटी की रिस्क बढ़ सकती है। तो सबसे अच्छा है वेट गेन करने के लिए walnuts. अब नेक्स्ट पॉइंट पे आते हैं कि Walnut हमारी स्किन के लिए क्या है। देखो, इसमें होता है ओमेगा थ्री फैटी एसिड और साथ में होता है एंटी इन्फ्लामेटरी प्रॉपर्टीज, जो कि हमारी स्किन की जो चमक होती है उसे बूस्ट करने में हेल्प करता है। एंटी इन्फ्लामेटरी प्रॉपर्टीज होती है। और इसमें होता है विटामिन बी, जो कि हमारी स्किन को हेल्दी बनाने में हेल्प करता है और साथ में जितने भी रिंकल्स या फाइन लाइंस हो चुकी है फेस पे उसे काफ़ी हद तक फेड करने में हेल्प करता है Walnut, अखरोट। तो इसे हमें ज़रूर खाना चाहिए अगर हमें स्किन की प्रॉब्लम है, अगर हमें रिंकल्स हो चुके हैं या फाइन लाइंस दिखाई देने लग गई है कम उम्र में, अखरोट को रेगुलर या रोज़ ज़रूर खाना चाहिए। पानी में भिगो के खाएं या फिर दूध में खाएं, या फिर अगर आप खाना चाहते हैं इसे यूं ही तो आप इसे भी खा सकते हैं, पर ज़रूर खाना चाहिए। तो उससे हमें हमारी स्किन में ज़रूर बेनिफिट मिलता है। Last point but not the least point, जो कि है कि आखिर हम इतने अखरोट खाते हैं तो हमें इतना भी तो पता होना चाहिए कि इसमें है क्या क्या चीज़ें। कभी कुछ नुकसान भी होता है तो हम उसका फाइंड आउट कर सके सॉल्यूशन कि इसमें हमने ये चीज़ें ज़्यादा खा ली है तो अब हमें ये खाना चाहिए। अब हाँ, सौ ग्राम के अखरोट की बात कर रही हूँ मैं यहाँ कि इसमें होगा कैल्शियम नौ परसेंट। अगर आप सौ ग्राम अखरोट खाते हैं, आपने चेकआउट कर लेना कि जितने भी आप अखरोट खा रहे हैं एक दिन में तो आपको उतने परसेंटेज के सारे कंटेंट्स मिलेंगे, जिसमें मिलेगा आपको नौ परसेंट का कैल्शियम मिलेगा, टू परसेंट का विटामिन सी, आयरन मिलेगा सोलह परसेंट, विटामिन बी सिक्स मिलेगा ट्वेंटी फाइव परसेंट और आपको लास्ट मिलेगा मैग्नीशियम जो कि थर्टी नाइन परसेंट, जो कि बहुत ज़्यादा होता है। अब बात ये आती है कि उनचालीस परसेंट मैग्नीशियम मिलेगा तो मैग्नीशियम हमारी बॉडी में क्या काम करता है, ये भी तो आखिर पता होना चाहिए। मैग्नीशियम एक एक्सट्रीमली इंपॉर्टेंट मिनरल्स होता है जो कि जो कि हंड्रेड्स ऑफ केमिकल रिएक्शन होता है हमारी बॉडी में, जो कि हेल्प करता है हमारी हेल्थ को गुड मेंटेन बनाए रखने में। हम जैसे हैं हिट एंड fit है, हमको कोई प्रॉब्लम नहीं हुए तो उसे मेंटेन करने में मैग्नीशियम हेल्प करता है। अगर जिसकी बॉडी में ज़्यादा मैग्नीशियम हो जाएगा, कोई सी भी चीज़ डाइजेस्ट होने में काफ़ी प्रॉब्लम हो सकती है, क्योंकि प्रोटीन और मैग्नीशियम अगर ज़्यादा हो जाता है तो वो इनडाइजेशन की प्रॉब्लम हो जाती है। तो हमें अखरोट को थोड़ा सा लिमिट में खाना चाहिए, क्योंकि थोड़ा हैवी होता है वो। अगर आप एक्सरसाइज करते हैं रेगुलर और हैवी एक्सरसाइज करते हैं कि आपको पसीना बहुत ज़्यादा निकलता है, तब आपको ये अखरोट तीन से चार भी खा सकते हैं तो कोई दिक्कत नहीं होगी। या अदरवाइज़ अगर आप कोई एक्सरसाइज नहीं करते हैं, बस आप अपने डेली रूटीन के काम करते हैं और आप फिर उसमें अगर आप ज़्यादा क्वान्टिटी में अखरोट खा रहे हैं, चार पाँच अखरोट, तो फिर वो इंडाइजेशन की प्रॉब्लम हो सकती है। और अगर आप इसे रेगुलर कंज्यूम करते हैं तो मैग्नीशियम हमारी बॉडी में हमें हेल्दी बनाने में हेल्प करता है, जिससे हमारी मसल्स और नर्व फंक्शन को हेल्प करता है। जिन्हें बनाना है, मसल्स बिल्डअप करना है, तो उन्हें अखरोट ज़रूर कंज्यूम करना चाहिए। आपने सुना ही होगा कि अगर हड्डियों में से आवाज़ आने लग जाती है तो हमें अखरोट खाना शुरू कर देना चाहिए। तो वो इसीलिए कहते हैं क्योंकि इसमें प्रोटीन होता है और कैल्शियम भी होता है और मैग्नीशियम होता है, जो कि ख़ास तौर पे इसीलिए कि हमारी बॉडी में जो भी चीज़ की दिक्कतें हो रही है, प्रॉब्लम होने लग गई है, तो उसे ठीक करता है, रिपेयर करता है और बॉडी को उसी प्रकार से बनाए रखने में हेल्प करता है। क्योंकि ये सबसे बड़ी चीज़ होती है कि अगर हम कुछ ऐसी चीज़ें खाएं कि हमें किसी प्रकार की कोई दिक्कत या अप्स एंड डाउन देखने को ना मिले, तो हम ऐसी चीज़ क्या खाएं, तो हमें अखरोट खाना चाहिए ताकि हमारे शरीर में किसी भी प्रकार की कमी ना होए और हमारा शरीर स्वस्थ और हेल्दी बना रहे लम हमेशा के लिए। तो हमें अखरोट खाना चाहिए। तो ये थे अखरोट के बारे में कुछ इन्फॉर्मेशन जो सबको पता होना चाहिए। तो ये वीडियो अपने फैमिली में सभी के साथ शेयर कीजिए। काफ़ी लोग ऐसा कहते रहते हैं कि इतने सारे ड्राई फ्रूट्स खा रहे हैं, हमें कोई फ़ायदा नहीं हो रहा है, क्योंकि हम उसे सही तरीके से नहीं खाते हैं, इसी वजह से हमें फिर उसका फ़ायदा नहीं होता है और हमें नुकसान, फिर नुकसान के पॉइंट गिनते रहते हैं कि हमें इसके नुकसान देखने को मिलते हैं, क्योंकि हर चीज़ का एक तौर तरीका होता है, उस तरीके से अगर हम खाते हैं तो हमें उसका फ़ायदा मिलता है। और आपने इस वीडियो को लास्ट तक सुना है, ध्यान से सुना, तो आपका बेनिफिट होगा। और आपने वीडियो को पसंद किया, लाइक किया, तो इस वीडियो को लास्ट तक सुनने के लिए आप सभी व्यूअर्स का बहुत बहुत धन्यवाद।